हेलो गाइस वेलिंक बेंग अगें इन 4B इंजिनियर्स तो यूनिट वन जैसे की रेफ्रिजिरेटर का फर्स्ट पार्ट है ठीक है फर्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडेक्शन ओफ रेफ्रिजिरेटर एंड एयर कंडिशने तो चली सुरू करते हैं ओके गाइस तो चैप्टर का सबसे पहले हम इंट्रोडेक्शन देखते हैं कि हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं ठीक है तो चैप्टर ज्यादा बढ़ा नहीं है एप्रॉक्शिमेट आठ से दस लेक्शर में ये यूनिट खतम हो जाएगा मैं कोसिस करूंगा आज खतम करने की तो चलिए देखते हैं यह चैप्टर एक्शुली है किस टॉपिक पे ठीक है तो जनरली जो आरेसी जो हमारा सब्जेक्ट है रेफ्रिजेरेटर एंड एयर कंडिशने उसका पहला यूरिट में यह आपको पूरा बेसिक कॉंसेप्ट क्लियर करेगा तो इससे पहले मैंने थ पहले केल बेसिक कॉंसेप्ट ऑफ थर्मोडायमी वह जरूर देखें अधरवाइस आपको बहुत से डाउट आएंगे जो कि मैं आई थिंक आंलाइन क्लियर नहीं कर पाऊंगा तो क्या है रेफरिजिरेशन क्या है रेफरिजिरेंट क्या है रेफरिजिरेट और यह सिस्ट आपका जो फ्रीज है वो फ्रीज के अंदर का जो टेंपरेचर होता है वो बाहर के एटमोस्फेर टेंपरेचर से क्या होता है हमेशा कम होता है तो रेफरिजिरेशन सिस्टम का काम क्या है कि सिर्फ थंडा नहीं करना अबजेक्ट को सिर्फ थंडा नहीं करना है उसको उसी temperature पर maintain करके रखना है लंबे समय तक यह होता है refrigeration ना कि ठंडा करना है वो तो AC करता है air conditioner है काम ही है clear? तो refrigeration और air conditioner में थोड़ा सब ध्यान दे अंतर है AC काम क्या है? वो कुछ देर के लिए room को क्या करता है वो coolant cool effect produce करता है but refrigerator क्या करता है maintain करता है as well as produce भी करता है ओके now second point है हमारा it means removing of heat from a substance to be cooled yes करता का है refrigerator जो भी आप food अपने freeze के अंदर रखे हो उसका जो भी heat है उस heat को remove करता है वो heat को अपने अंदर लेके उसको बाहर atmosphere में निकाल देता है और ऐसा तब तक करता है जब तक एक particular temperature maintain ना हो जाए पूरे फ्रीज में और जैसे कि हमें पता है heat always passes downhill means from a warm body to a cooler one हमेशा heat कैसे move करता है hot body से cold body की हो until both body are in same temperature जब तक दोनों body equilibrium ना हो जाए तब तक वो क्या होगा heat hot body से cold body तक move होता रहेगा जैसे आप अपने फ्रीज के अंदर क्या रखे हो कोई apple रखे ठीक है apple को रखे ठंडा करने के लिए means उसको store करने के लिए आप फिर उसमें जो coolant refrigerant है आपके फ्रीज का जो refrigerant है वो refrigerant क्या करेगा वो अंदर आएगा अपने फ्रीज के अंदर in the gaseous form और वो ठंडा होगा जब अपने apple के surrounding में जब वो rotate करेगा तो apple की सारी गर्मी वो अंदर ट्रांसफर करेगा तो जो ठंडा होगा उसकी temperature अगर 2 degree Celsius होगी उस fluid की वो 4 degree Celsius हो जाएगी क्यों? क्योंकि उसने apple से heat transfer कर लिया अपने अंदर और वो फिर बहार निकल जाएगा ओके refrigeration means the cooling or removal of heat from a system clear? अगर कोई system है तो उसके अंदर से उसको ठंडा maintain करके रखना या फिर उसको ठंडा करना और उसके अंदर जो heat है उसको remove करना वो system, for example अगर मैंने ये गोला बना दिया तो ये एक system हो गया इसके अंदर जो भी हमने रखा है तो refrigeration काम क्या है? उसको ठंडा करना जो भी body हमने रखा है या फिर जो भी इसके system के अंदर heat है उसको बाहर की और remove करना इस काल्ड refrigeration process अगला point हमारा कहता है the equipment employed to maintain the system at low temperature is termed as refrigerating system जो भी आप equipment use कर रहे हो जो भी system के अंदर temperature maintain करने के लिए lower temperature maintain करने के लिए जो equipment है उसे हम लोग बोलते है refrigerating system और जो system है which is kept at lower temperature is called refrigerated system clear? refrigeration is generally produced in one of the following method तीन तरीके से हम refrigeration produce कर सकते हैं, कौन-कौन सा है वो तीन तरीका वो तीन तरीका है by melting of solid by submission of solid or by evaporation of liquid कैसे? by melting of solid तो पुराने जवाने में हम कैसे ठंडा करते हैं या अभी भी जिस गाउं में या जिस सहर में अगर लाइन नहीं हो, electricity नहीं हो तो वहाँ जो cold drink बेशते हैं, वो कैसे बेशते हैं क्या करते हैं? वो अपने एक isolated डबा लेते हैं फोम का और उसके साइड में पूरा बर्फ डाल देते हैं चीक है? और नमक डाल देते हैं कि ताकि बल थोड़ा slow-slow पिल ले और उसके अंदर cold drink का bottle रखते हैं तो melting जैसे ऐसे वो धिरे-दिरे melt होता है दीर बहुत कम दीरे melt होगा वैसे वैसे उस box के अंदर cooling effect बनाते आता है ओके सेम ऐसे ही हमारा by sublimation of solid by evaporation of liquid all things clear? ना तो जो हमारा mechanical refrigerator है वो हमारे depends चार उसके components है mechanical refrigeration depends upon the evaporation of liquid refrigerant and its circuit okay तो mechanical जो हमारा जो freeze है या फिर आपका कोई coolant storage room है तो वो काम कैसे करता है वो depends पूरा evaporation of liquid पे काम करता है तीन तरीका हमें देखा था sublimation, solid और evaporation तो जो हमारा day-to-day जो freeze वेगरा है उसमें कोंसा process होता है evaporation of liquid liquid evaporate हम करते हैं तो वो evaporate होने के बाद लिक्विड थंडा हो जाता है कि वो easily hot body से heat absorb करके बाहर निकल जाता है एक compressor होता है एक condenser होता है एक expansion valve होता है तो यह चार component जो है आप पूरे freeze को work करते हैं तो एक lecture में बनाऊंगा after एक दू topic खत्म करने के बाद कैसे refrigerator काम करता है किस component cover क्या है clear now now it is used for prevention of food manufacturing of ice food solid carbon dioxide and control of air temperature and humidity in the AC system clear now application of refrigeration application of refrigeration okay next next application of refrigeration application of refrigeration application of refrigeration इसमे क्या होता है pani we need be refrigeration आइस मेकिंग में काम आता है, फूड की ट्रांसपोर्ट में काम आता है, इंडस्ट्रियल एर कंडिशनिंग में काम आता है, कमफोर्ट एर कंडिशनिंग में काम आएगा, फ्रीजिंग फूड प्रोडेक्ट को फ्रीज करने में काम आता है, और oil refining और synthetic rubber manufacturing जब synthetic rubber की manufacturing करते हैं oil refining में भी हमें refrigeration का काम पढ़ता है अब elements of refrigeration system कौन कौन से element होता है compressor अभी मैंने उपर बताया था compressor, condenser, expansion valve और evaporator ओके यह हुगा हमारा evaporator जो कि क्या करता है evaporate करता है जो liquid आता है liquid refrigerant उसको evaporate करके क्या करता है ठंडा करता है ओके यहां पर थोड़ी mistake थी जो चार प्रोसेस है actual में होता है जो main and refrigerating की main system होता है कों कों से होता है compressor, condenser, expansion valve और refrigerator ठीक है evaporator यहां पर expansion valve में ही जो है न यहीं पर evaporator यह दोनों बोले तो एक है evaporator होता है कैसे आने वाले लक्षेस में आपको पहचे जाया है होता क्या है देखो यह compressor है compressor से प्रेस्टराइज्ड जो liquid है वो निकल गर्म होती है यहां समझते है लिक्विड आई लिक्विड एक्सपेंशन वाल में गया यहां capillary tube लगा होता है वो क्या करता है जो लिक्विड की temperature को कम करता है ठीक है due to cross-sectional area decreases तो उसको यह करेगा उसका फीड सीज जाएगा यहां पर निकलेगा यहां पर निकलेगा वो गैस रेफ्रिजिरेटर में जाएगा जहां पर आप फूड वगारा रखते हो वीड को वहां से लेगा और फिर हुआ के कॉंप्रेसर में आ जाएगा और पूरे प्रोसेस ऐसे चलता रहता है clear now अगला हमारा unit of refrigeration तो देखो 10 और 10 में बहुत अंतर होता है बहुत सारे student इसमें confused होते हैं clear कैसे ton में क्या होता है आपका यह जो ton होता है यह define करता है हमारा refrigerator का AC का refrigerator का ton और यह जो ton होता है इस T O N E का मतलब होता है 1000 kg और यह हमारा refrigerator में जो ton का use करते हैं वो 2 में होता है एक UK में होता है empirical form में होता है इन UK time में 1016 kg होता है ton का मतलब 1016 kg और empirical में होता है 907.2 kg तो generally जो ton का use करते हैं यह वाले ton का use करते हैं empirical form है okay BTU एक unit use करते हैं हम किसी भी AC और refrigeration के ton को define करने के लिए उसके amount को define करने के लिए BTU that is British Thermal Unit okay now one ton of refrigerator जैसा कि आप बोलते हो एक ton का आपका refrigerator है या एक ton का AC है 1.5 ton का AC है 2 ton का AC है क्या मतलब हुआ इस एक ton 2 ton 3 ton AC का तो यह हम आगे देखेंगे ठीक है तो one ton of refrigeration में होता कितना बारह जार BTU पर आवर होते हैं कितने होते हैं बारह जार BTU पर आवर क्लियर ना अब BTU होता क्या है BTU is called इसका term होता है British Thermal Unit okay it is the amount of heat transfer needed to rise the temperature of one pound of water by one degree Fahrenheit it means बोले तो इसको ऐसे समझें means कितना heat आप कि आपको जरूत है कि one pound of water को one degree Fahrenheit पर चेंज करने के लिए okay now थोड़ा सा आगे और समझते हैं फिर clear हो जाएगा नमारा BTU यह वन टन टू टन होता क्या है 1 BTU is equal to 0.2522 it's 2522 kcal okay in MKS system और 1 kcal is equal to 3.966 BTU होता है यह term याद रखीगा गए numerical में काम आएगा और 1 BTU is equal to 1055 Joule होता है in SI unit okay therefore अपने यह कर सकते हैं कि one ton of refrigerator is equal to 1200 BTU into if we want to change in kcal per minute ठीक है तो 12,000 into this upon 60 hour 60 is equal to 50 kcal per minute एक minute में इतने heat को यह remove करता है एक term का मतलब यह होगा 1 ton of refrigeration in terms of kilowatt तो 12,000 into kilowatt में change करना है और Joule में this upon 3600 is equal to 3.5 kcal okay तो means 1 ton का मतलब है कि 3.5 kW इतना power consume करेगा तो एक ton का AC वर्क होता है इसके जड़त परती ठंडा करेगा इतने रोब को इतना power उसको consume करने जड़त पड़ेगा reject करना होगा okay now अब for example calculation of AC for a room अगर आपको अपने रोम के लिए AC चाहिए तो आपको कैसे पाच लेया कितने टंग का AC suitable होगा वैसे तो पहले ही देखते हैं सबसे पहले तो आपके room की height क्या है length क्या है width क्या है इस तीनल से आप volume of room निकाल लेना निकाल लोगे now 10 कितने टंग की AC यूज़ करना उसके लिए formula होता है cube root of this volume of room upon 10 तो आपका जो 10 requirement आएगा 1.35 which is equal to 1.5 that means 1.5 तन का अगर आप AC यूज़ करोगे इतना बाइतने बाइतने रोम के लिए तो वह बहुत suitable होगा अब यह तो हमने खाली रोम के लिए देखा अब रोम के अंदर आदमी दो पर्सन है चार पर्सन है फर्नीचर्स है कपड़े है यह सब और उसको डिस्टेट करेगा तो इसके लिए क्या करता है हम उस सब के लिए भी अलग-अलग तो अगला एक और तम है कोफिशियंट और पर्सनीच थीक है तो कोफिशियंट पर्सनीच इसको भी हम देख लेते हैं। फिर अगले लेक्चर से हम में टॉपिक और निमेरिकल स्टार्ट करेंगे इस यूनीट का तो कोफिसियंट अफ पर्फोर्मेंस तो हमने जब ऑटो साइकल, डीजल साइकल, आइसी इंजिन के जो टॉपिक्स पढ़े थे मेंस एयर स्टेंडर्स साइकल पढ़े थे तब हम in case of IC engine तब हम COP नहीं निकालते थे तब हम क्या निकालते थे, efficiency of the engines ओके, but in case of refrigeration यहाँ term आयाता है COP that is coefficient of performance अब पर्फोर्मेंस क्या है, उससे हम अपने refrigerator को define करेंगे, ना कि efficiency से defined तो coefficient of performance होता क्या है It is defined as the ratio of heat absorbed by the refrigerant जो होता क्या देखो, compressor से थंडा हुआ heat यह जो liquid compressor से liquid निकला, वह काफी गर्म है क्योंकि अभी प्रोसर से होकर आया है यह condenser में गया, fins जो लागे, उससे थंडा हो गया थंडा होने यह बार, वह expansion में आएगा expansion में जब आएगा, तो वह liquid gases form a change जाएगा तो वह जो liquid है, उस liquid हो क्या हमने बोलते है, refrigerant वह यहाँ पर gases face में वह refrigerant है, जब आपके evaporator और रेफरिजिरेटर में आपके जाएगा जब आपके रेफरिजिरेटर में जाएगा, तो उसके जो food वेगरा जो आप रखोगे उसको heat को लेगा, वह refrigerant और बाहर की वह निकल जाएगा ठीक है, तो क्या होई COP? जो refrigerant है, वह कितना heat absorb किया ठीक है, while passing through the evaporator to the work input, कितना work लगा आपको वह liquid यहाँ से process liquid को भेजने में उसको आप divide करोगे तो आपकी refrigerator की COP इनकलाएगा therefore COP is equal to net refrigerating effect upon कितना energy input या work input अब कितना लिए therefore COP को हम R upon omega, W से denote करते हैं where R is the net refrigerating effect और कितना heat absorbed किया body ने heat absorbed और ऐसे भी लिखते है heat absorbed upon work done, कितना work हुआ इस system में work is equal to heat absorbed minus heat reject यह भी होता है और इसको हम ऐसे भी लिखते हैं यह होता है COP का formula अब relative COP जब पूछेगा what is the relative COP of the system relative COP calculate करने के लिए actual COP क्या है यह formula से जो आप system से calculate करके निकालोगे और in case of theoretical means actual में आपको जब check करोगे तो क्या आ रहा है और with the help of formula क्या आ रहा है उन दोनों जब divide करोगे तो आपको relative COP means actual और theoretical का relation in case of COP निकल जाए होगे now actual COP means ratio of the value of ratio of heat absorb or work done actual measure during test तेस्टिन जब आप बना लोगे अपना रेफेज़़ज़़ज़़़ तेस्ट करोगे उसको तो उससे जो आपको value आएगी आपकी कितनी heat absorb हो रही है और कितना work done में वो अपन theoretical value जो आपकी formula से calculate करके हैं उनको divide कर दोगे तो आपका relative value clear तो ये था हमारा first part second part में हम air refrigerator working कैसे करता है ठीक है वो हम देखने है clear thank you